नमस्कार, टारगेट विद आलोक के 8 PM News Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ विवेक मिश्रा। खबरों की शुरुआत करने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। पर्यावरण की निगरानी हेतु रूस लॉन्च करेगा उपग्रह, जलवायु परिवर्तन और मौसम को समझने में मिलेगी मदद। बीसीजी वैक्सीन के प्रयोग पर WHO ने जताया चिंता, कोविड 19 के प्रभावों को कम करेगा बीसीजी। आरबीआई ने जारी किया नवीनतम आंकड़ा, विदेशी मुद्रा भंडार में 113 मिलियन डॉलर की कमी। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 जारी, भारत 142वें और उत्तर कोरिया अंतिम पायदान पर। और अब आइए खबरों को विस्तार से देखते हैं। साल के अंत तक रूस आर्कटिक जलवायु और पर्यावरण की निगरानी के लिए अपना पहला आर्कटिक एम उपग्रह लॉन्च करेगा। लावोचीन एयरोस्पेस कंपनी के जनरल डायरेक्टर व्लादिमीर कोलिमको ने जानकारी दिया कि यह अब तक का अग्रणी आर्कटिक एम अंतरिक्षयान विकसित किया गया है और इसका रेडियो इलेक्ट्रॉनिक परीक्षण किया जा रहा है। योजना के अनुसार आशा की जा रही है कि दिसंबर 2020 तक इसे लॉन्च कर दिया जाएगा, जबकि दूसरे आर्कटिक एम उपग्रह को साल 2023 में लॉन्च किए जाने की योजना है। मीडिया खबरों के अनुसार फ्रीगेट बूस्टर के साथ उपग्रह को सोयूज 2.1.1 वाहक का उपयोग करके लॉन्च किया जाएगा। आर्कटिक उपग्रह रिमोट सेंसिंग आपातकालीन संचार उपग्रह पृथ्वी के ध्रुवीय क्षेत्रों में मौसम संबंधी आंकड़े इकट्ठा करेगा। इससे मौसम के पूर्वानुमान और वैज्ञानिकों को जलवायु परिवर्तन का बेहतर अध्ययन करने में सक्षम बनाएगा। जलवायु परिवर्तन ने इस पृथ्वी पर न केवल मानव बल्कि समस्त जीवधारियों के लिए एक संकट है। पेयजल आपूर्ति, वन संपदा, मरुस्थलीकरण, आर्कटिक क्षेत्र की बर्फ का पिघलना, वैश्विक तापमान में लगातार हो रही कमी, ग्रीन हाउस गैसों में वृद्धि जैसे तमाम कारक पृथ्वी को विनाश की ओर ले जा रहा है। ऐसे में रूस अगर यह सफल प्रयास करता है तो निश्चित रूप से हम इस जलवायु परिवर्तन को समझने और उसके निराकरण के उपायों को वैश्विक स्तर पर लागू करने के लिए कुछ हद तक पृथ्वी को बचा सकते हैं। कोविड 19 महामारी के इस दौर में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने बीसीजी वैक्सीन के प्रयोग पर चिंता जताया है। अमेरिका के एक नए शोध से पता चला है कि ऐसे देशों में कोविड 19 का खतरा ज़्यादा है जहां बीसीजी के टीके नहीं लगाए गए हैं।
आपको बता दें कि नवजात शिशु को दिया जाने वाला बीसीजी टीका कोरोना वायरस के संक्रमण से सुरक्षा के तौर पर सामने आया है। बीसीजी यानी कि बैसिलस कैलमेट गुएरिन एक प्रकार का वैक्सीन है जो टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस बीमारी को रोकने के लिए लगाया जाता है। भारत में इस टीके का चलन बहुत आम है जो कि हर नवजात शिशु को लगाया जाता है। यहाँ ध्यान देने योग्य बात है कि यह टीका अमेरिका, इटली, नीदरलैंड, बेल्जियम और लेबनान जैसे देशों में कभी प्रयोग नहीं किया गया। यही कारण है कि ये देश उन देशों से चार गुना अधिक संक्रमित हैं जहां पहले से बीसीजी टीके का प्रयोग होता आ रहा है। इस टीके का सर्वप्रथम इस्तेमाल 1921 में और व्यापक स्तर पर इसका प्रयोग 1948 से प्रारंभ हुआ था। हाल ही में WHO के महानिदेशक समेत अन्य विशेषज्ञों ने कोविड 19 से बचाव के लिए स्वास्थ्य कर्मियों को बीसीजी वैक्सीन देने से पहले वैक्सीन पर चल रहे यादृच्छिक नियंत्रित परीक्षण यानी कि रैंडम कंट्रोल्ड ट्रायल या आरसीटी के परिणामों के आने का इंतजार करने का सुझाव दिया। हाल ही में लैंसेट मेडिकल जर्नल में प्रकाशित एक लेख में विशेषज्ञों ने संभावना जताया कि बीसीजी वैक्सीन भविष्य के संक्रमण को रोकने के लिए जन्मजात प्राकृतिक प्रतिरक्षा प्रक्रिया को बढ़ाएगी और संभवतः कोविड 19 के प्रभावों को कम करने और इस बीमारी से जल्द ठीक होने में मददगार साबित होगी। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार भारत का विदेशी मुद्रा भंडार घटकर चार सौ उन्यासी दशमलव चार पाँच बिलियन डॉलर हो गया है। पिछले आंकड़ों के अनुसार कुल 113 मिलियन डॉलर की कमी दर्ज की गई। वहीं दूसरी तरफ स्वर्ण भंडार 221 मिलियन डॉलर की बढ़ोतरी के साथ बत्तीस दशमलव नौ शून्य एक बिलियन डॉलर हो गया है। वर्ष 2019-20 के दौरान देश के विदेशी मुद्रा भंडार में तकरीबन बासठ बिलियन डॉलर की बढ़ोतरी हुई, जो कि 6 मार्च 2020 तक विदेशी मुद्रा भंडार चार सौ सतासी दशमलव दो तीन बिलियन डॉलर के साथ अपने उच्चतम स्तर पर था। आपको बता दें कि किसी देश के पास उपलब्ध कुल विदेशी मुद्रा और संपत्ति ही उस देश की विदेशी मुद्रा भंडार कहलाती है। इसमें विदेशी कंपनियों के शेयर, डिबेंचर, बॉन्ड, स्वर्ण भंडार, आईएमएफ के पास रिजर्व कोष यानी कि रिजर्व ट्रेंच और एसडीआर इत्यादि को शामिल किया जाता है।
विशेष आहरण अधिकार यानी एसडीआर या स्पेशल ड्रॉविंग राइट को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड द्वारा उन्नीस सौ उनहत्तर में अपने सदस्य देशों के लिए अंतर्राष्ट्रीय आरक्षित संपत्ति के रूप में बनाया गया था। एसडीआर कोई मुद्रा नहीं है और न ही आईएमएफ पर इसका दावा किया जा सकता है। एसडीआर का मूल्यांकन पाँच देशों की मुद्राएँ, जिसमें अमेरिकी डॉलर, यूरोप का यूरो, चीन की मुद्रा रनमिनबी, जापानी येन, ब्रिटेन के पाउंड के औसत भार के आधार पर किया जाता है। गौरतलब है कि आईएमएफ एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्था है जो अपने सदस्य देशों की वैश्विक आर्थिक स्थिति पर नज़र रखते हुए उन्हें आर्थिक और तकनीकी सहायता प्रदान करके आर्थिक विकास को सुगम बनाने में सहायता प्रदान करती है। आईएमएफ का उद्देश्य आर्थिक प्रगति को बढ़ावा देना, गरीबी को कम करना, रोजगार के नए अवसरों का सृजन करने के साथ-साथ अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सुविधाजनक बनाना है। आईएमएफ की स्थापना 1944 में की गई थी, जिसका मुख्यालय अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी में है। प्रेस की आज़ादी के मामले में 180 देशों की सूची में भारत 142वें स्थान पर है। भारत लगातार चार वर्षों में नौ स्थान खिसका है। 2020 के वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में नॉर्वे प्रथम स्थान पर, जबकि नॉर्थ कोरिया अंतिम पायदान पर रहा। विश्व प्रेस फ्रीडम डे हर वर्ष 3 मई को मनाया जाता है। यूनेस्को की आम सम्मेलन की सिफारिश के बाद दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस घोषित किया गया। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाने का मुख्य उद्देश्य प्रेस की स्वतंत्रता के मूल सिद्धांतों और विश्व भर में प्रेस स्वतंत्रता की स्थिति का आकलन करना है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस पर इस वर्ष का थीम जर्नलिज्म विदाउट फियर और फेवर रखा गया था। गौरतलब है कि भारतीय संविधान के भाग तीन में मूल अधिकारों के तहत अभिव्यक्ति की आज़ादी की परिकल्पना की गई है। संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत अभिव्यक्ति की आज़ादी में ही प्रेस की आज़ादी का उल्लेख किया गया है। आपको बता दें कि भारतीय पत्रकार रवीश कुमार को एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाने वाला रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया। और अब अंत में आइए कुछ उन खबरों पर नज़र डालते हैं जो आपकी परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगमोहन रेड्डी ने गुंटूर जिले में स्थित तेदेपल्ली में जगनन्ना विद्या दीवेना योजना का शुभारंभ किया। इस योजना के तहत शुल्क प्रतिपूर्ति विद्यार्थियों के अभिभावकों के खाते में जमा की जाएगी। इसके तहत आईटीआई, बीटेक, एमबीए, एमसीए और बीएड जैसे पाठ्यक्रमों के लिए 15 से बीस हजार रुपये की शुल्क प्रतिपूर्ति की जाएगी।
नागरिकों की प्रतिरक्षा प्रणाली बढ़ाने के उद्देश्य से मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार ने जीवन अमृत योजना की शुरुआत की। इसमें आयुष विभाग के सहयोग से मध्य प्रदेश लघु वनोपज संघ द्वारा पीपल, अदरक और काली मिर्च से बने काढ़ा के लिए 50 ग्राम का पैकेट तैयार किया गया है, जो राज्य के ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में मुफ्त वितरित किया जाएगा। हरियाणा सरकार ने लॉकडाउन के दौरान बच्चों को घर बैठे पढ़ाई का अवसर देने के लिए संपर्क बैठक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। भारत सरकार ने government e market place portal पर द सरस कलेक्शन का शुभारंभ किया। ग्रामीण विकास मंत्रालय की इस अनूठी पहल से ग्रामीण स्वयं सहायता समूहों द्वारा बनाए गए दैनिक उपयोग के उत्पादों को प्रदर्शित किया जाएगा। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके सकारात्मक सुझाव का हमें इंतज़ार रहे।